हेलो दोस्तों, welcome to GATE ACADEMY and Advait Education. Finally mechanical engineers के लिए मोस्ट अवेटेड वैकेंसी जो है CGPSC की तरफ से आ चुकी है। CGPSC की तरफ से मोस्ट अवेटेड वैकेंसी जो थी एआरटीओ, एआरटीओ और इसके साथ ट्रांसपोर्ट सब इंस्पेक्टर की जो वैकेंसी है छत्तीसगढ़ में आ चुकी है। देखिए स्टूडेंट्स, इसके लिए क्या करना है, ये जो नंबर ऑफ पोस्ट है हमारे इस वैकेंसी में हमारे जो नंबर ऑफ पोस्ट आए हुए हैं वो देखिए, सहायक क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी, सहायक क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी जिसके नंबर ऑफ वैकेंसी 2, जिसको हम assistant regional assistant regional transport officer बोलते हैं, और परिवहन उप निरीक्षक, परिवहन उप निरीक्षक की जो वैकेंसी टोटल आई है हमारे यहाँ पे 15, और टोटल जो वैकेंसी है यहाँ पर दोनों को मिलाकर क्या आया है 20 वैकेंसी जो है दोनों को मिलाकर आई हुई है। ठीक है, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है छत्तीसगढ़ वालों के लिए, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है छत्तीसगढ़ वालों के लिए। जितने भी छत्तीसगढ़ में मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल इंजीनियर है, इस वैकेंसी को आपको हाथ से जाने नहीं देना है, इस वैकेंसी को आपको हाथ से जाने नहीं देना है। नंबर ऑफ पोस्ट के बाद हम देखते हैं इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो दो फेज में होने वाला है। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है ये दो फेज में होने वाला है, जिसमें पहला जो होता है 300 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, जिसमें फर्स्ट में क्या होगा, एग्जाम होगा आपका रिटन एग्जाम, जिसमें 300 मार्क्स के इसमें आपके क्या होंगे, एग्जाम होंगे, जिसमें पहला 50 क्वेश्चंस जो आएगा वो आपका छत्तीसगढ़ के जनरल नॉलेज से रिलेटेड आएगा। उसके बाद आपका जो दूसरा क्वेश्चन, दूसरा जो पेपर है इसी में, इसी में ही रहेगा, इंक्लूड रहेगा। 50 प्लस 100 जो होता है क्वेश्चन, टोटल 150 क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें 50 क्वेश्चन आपके क्या रहेंगे, छत्तीसगढ़ जीके के क्वेश्चन रहेंगे, और 100 क्वेश्चन जो रहेंगे आपके कौन से, जो आपके टेक्निकल के क्वेश्चन, जैसे मैकेनिकल हो गया और ऑटोमोबाइल हो गया, ये इंजीनियरिंग वालों के लिए यहां से उनके जो डिसिप्लिन है वहां से क्या होंगे, क्वेश्चंस आएंगे। तो एक क्वेश्चन का 2 नंबर रहेगा, तो 150 टोटल क्वेश्चन, 300 टोटल नंबर जो रहेंगे क्या रहेंगे आपके, 300 रहेंगे। ठीक है, उसके बाद अगर आपका वन रेस टू थ्री, एक पोस्ट के पीछे 3 लोगों को क्या बुलाया जाएगा, इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें इंटरव्यू का जो रैंक है, इंटरव्यू का जो नंबर है वो क्या रहेगा, 30 नंबर का रहेगा। तो जो टोटल जो दोनों फेज का अगर हम नंबर मिलाएंगे, दोनों फेज का जो नंबर मिलाए वो कितने अंकों का होगा, 330 नंबर का क्या होगा, ये टोटल जो है दो फेज का क्या होगा, नंबर होगा। उसके बाद उसके बाद जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस, देखो जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है कि नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस है इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन जो हमको देखने को मिलेगा, देखिए 150 टोटल क्वेश्चन प्रीवियस स्लाइड में मैंने आपको बताया था, ये 3 घंटे का क्वेश्चन होगा और जिसमें अंक 300 होंगे। ठीक है, ये बातें मैं बता चुका था। जो ये दोनों क्वेश्चन भाग एक भाग दो का मतलब ये नहीं है कि पहला पेपर होगा फिर दूसरा पेपर होगा, ये दोनों कंबाइंड पेपर आएंगे आपके, जिसमें पहले में क्या होगा आपके 50 क्वेश्चन जो होगा छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान और उसके बाद मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से आपके क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस के फॉर्म में देखने को मिलेंगे। यहां से आपको 100 क्वेश्चन मिलेंगे, ये 200 मार्क्स के रहेंगे और यहां पर क्या रहेगा, ये 100 मार्क्स का रहेगा। तो टोटल यहां पर क्या होगा, 300 मार्क्स का क्या होगा आपका यहां पर क्वेश्चन पेपर होगा। उसके बाद जिसके सिलेबस की चर्चा करते हैं, वेदर आप चाहे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग हो चाहे फिर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो, ये एक सिलेबस आप दोनों ब्रांच के लिए है, ये दोनों ब्रांच के लिए सिलेबस है। ऐसा नहीं है कि ऑटोमोबाइल के लिए कोई अलग सिलेबस है या मैकेनिकल के लिए अलग सिलेबस है, यही सिलेबस है। इस पूरे सिलेबस को देखो 13 पार्ट्स में क्या किया गया है, इस पूरे सिलेबस को डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला जो आपका आता है thermodynamics, cycles and IC engine. इसमें थर्मोडायनेमिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट से लेके आपको हाई लेवल के क्वेश्चन भी एआरटीओ और ट्रांसपोर्ट सब इंस्पेक्टर के पेपर में पूछे जाएंगे। Heat and mass transfer, fluid mechanics, fluid machinery, automobile, theory of machine, machine design, strength of material, engineering material, production engineering, industrial engineering, mechatronics, metrology and instrument and 13 जो है आपका मशीन ड्राइंग। जो आपने इंजीनियरिंग ग्राफिक्स में जो जनरल चीजें पढ़ी थी, जो बेसिक चीजें पढ़ी थी, वही क्या है ये इंजन मशीन ड्राइंग में आपको देखने को मिलेगा। इसमें जो क्वेश्चन है आपके बेसिक लेवल से मॉडरेट लेवल या फिर मॉडरेट लेवल से आपके एडवांस लेवल, कोई भी लेवल के क्वेश्चन जो है आपको पूछे जा सकते हैं। प्रीवियस क्वेश्चन को एनालाइज करके यह देखा गया है कि क्वेश्चन का जो लेवल था मॉडरेट था, लेकिन आज के जो कंपटीशन को देखते हुए ऐसा माना जा रहा है कि लेवल तक ये क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। ऐसा कोई कॉर्नर जो है नहीं छोड़ा जाएगा जहां से आपको क्वेश्चन ना दे। तो पूरे स्टूडेंट्स जो छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं या out of the Chhattisgarh belong करते हैं, उनको हम बताना चाहते हैं कि GATE ACADEMY जो है, GATE ACADEMY जो है सिक्सटींथ ऑफ अप्रैल से 16 अप्रैल से एआरटीओ और ट्रांसपोर्ट सब इंस्पेक्टर की क्लासेस जो है स्टार्ट करने वाला है। इसके लिए आपको करना क्या है, GATE ACADEMY के वेबसाइट जो जिसका नाम है www.gateacademy.co.in, इस पर जाना है और रजिस्ट्रेशन करवाना है। और ये जो क्लासेस होगी GATE ACADEMY के लाइव ऐप पर होगी, GATE ACADEMY के लाइव पर, लाइव ऐप पर होगी। इसमें आपको हम लोग जो है एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या होंगे, किस टाइप के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर आए थे, इस बार किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, थ्रू आउट एनालाइज करके आपको एक एक सब्जेक्ट को क्रिस्टल क्लियर तरीके से क्या किया जाएगा, बताया जाएगा। हमारे एक्सपर्ट्स के द्वारा एक एक सब्जेक्ट को पू-, पूरी तरह से रिसर्च करके तैयार कर लिया गया है। क्या आप तैयार हैं अपने सिलेक्शन के लिए? अगर आप तैयार हैं और आपने सिलेक्शन को निश्चित करना चाहते हैं और सही गाइडलाइन के साथ तैयारी करना चाहते हैं इस वैकेंसी की, क्योंकि ये वैकेंसी हाथ से नहीं जाना चाहिए, तो आइए दोस्तों 16 अप्रैल से GATE ACADEMY के लाइव ऐप पर इसकी क्लास जो है स्टार्ट होने वाली है। तो इसी के साथ आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और thank you, thank you very much for your future and for your upcoming examination. Thank you.